नमस्कार, अब हम लोग डिस्कस करेंगे मेडिसिन के एक नए टॉपिक पर SIADH के बारे में। अब हम बात करेंगे syndrome of inappropriate anti diuretic hormones के बारे में। तो यहां पर हमें समझना होगा कि इनअप्रोप्रिएट अगर एंटी डायूरेटिक हार्मोन का सिक्रेशन होता है तो हमारी बॉडी की किन किन फंक्शंस पर इसका इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि यहां पर हम बात कर रहे हैं सिंड्रोम की। तो सिंड्रोम क्यों कहेंगे इसको अभी हम एक्सपोज करेंगे, इस बात को समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम इसको जानने की कोशिश करेंगे यहां पर एक्चुअल में होता क्या है। तो इसमें हम देखते हैं कि एडीएच का सिक्रेशन बहुत ही लार्ज अमाउंट में होता है। आमतौर पर क्या होगा, जब बॉडी में फ्लूइड की कमी हो जाती है, ब्लड में, प्लाज्मा में, यानी ब्लड प्लाज्मा में या ब्लड का जो ऑस्मोलैरिटी जब राइज करने लगता है तो एंटी डायरेटिक हार्मोन्स का सिक्रेशन बढ़ा दिया जाता है ताकि ब्लड में वाटर का रीअब्जॉर्प्शन करके ऑस्मोलैरिटी को रेगुलेट किया जा सके। लेकिन अगर ये सिक्रीशन लगातार होता रहे, अनकंट्रोल्ड होता रहे, तो फिर एक दिक्कत हो सकती है। ब्लड का जो ऑस्मोलैरिटी है वो घट सकता है। यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में एडीएच का सिक्रीशन होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर एंटी डायरेटिक हार्मोन का लगातार सिक्रीशन क्यों हो सकता है, कैसे हो सकता है, तो इसके बारे में हम यह कह सकते हैं कि वो कोई, वो कोई भी ऐसा कंडीशन जिसकी वजह से एडीएच का सिक्रेशन डिसरेगुलेट हो जाए, जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर एडीएच के सिक्रेशन को के एडीएच के सिक्रेशन को ज्यादा कराए, वो सारे कारण SIADH के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। तो इन्फेक्शन, ऐसा इन्फेक्शन जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड हो, तो यहां पर आप इन्फेक्शन में कह सकते हैं सीधे तौर पर मेनिंजाइटिस या इंसेफ्लाइटिस। जाहिर सी बात है अगर ये होता है तो डिसरेगुलेशन हो जाएगा एडीएच के सिक्रेशन का। मेनिंजाइटिस और इंसेफ्लाइटिस को इसके साथ आप लिंक करके समझ सकते हैं। ट्रॉमा भी इसका कारण हो सकता है, खासतौर पर sub arachnoidal bleeding, sub arachnoidal haemorrhage के दौरान, सब ड्यूरल हेमेटोमा के दौरान, कैवर्नस साइनस के थ्रोम्बोसिस के दौरान ये इसके कारण होते हैं। बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाना, बस ये सेंट्रल नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करने वाला कोई ट्रॉमा है जिसमें खास तौर पर सब एरेक्नॉइडल हेमरेजेस अगर हो रहे हैं। इसके अलावा हाइड्रोसेफेलस भी इसका एक कारण माना जा सकता है। बहुत सारे ट्यूमर्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। कैंसर, जिसमें कुछ तो ऐसे कैंसर हैं जो कि इन एडीएच का सिक्रीशन कराते हैं और वो ब्रेन से रिलेटेड भी नहीं है। इसमें आप देखेंगे इसके बारे में पैथोलॉजी में हम लोग अक्सर पढ़ते हैं ना कि कई बार ट्यूमर ट्यूमर के जो सेल्स होते हैं वो अपने ओरिजिन से अलग रिलीज करने लगते हैं। यानी आप यहाँ पर देखेंगे कि लंग्स में कई बार ऐसा होता है कि स्मॉल सेल लंग कैंसर में, स्मॉल सेल लंग कैंसर में आप देखेंगे कि कैंसर होने के बावजूद स्मॉल सेल लंग कैंसर होने पर होता यह है कि बहुत ही ज्यादा मात्रा में एडीएच का सिक्रीशन होने लगता है। तो यहाँ पर जो बनने वाली सेल्स होती हैं, जो कैंसर ट्यूमरस जो सेल्स होती हैं, वो अपना नॉर्मल फंक्शन भूल जाती हैं और वो ज़्यादा से ज़्यादा रिलीज करने लगती हैं एडीएच को, यानी उनका जो नॉर्मल फंक्शन उसको भूल करके नए हार्मोन्स को रिलीज करने लगती हैं। ऐसा स्मॉल सेल लंग कैंसर में देखने को मिलता है। ऐसे ही जीआई ट्रैक के कैंसर के दौरान भी देखने को मिलता है। कई बार ऐसा होता है कि स्टमक या ड्यूडिनम या फिर पैंक्रियाज के कैंसर अगर हों तो ड्यूडिनम का कैंसर या स्टमक का कैंसर या फिर पैंक्रियाज का कैंसर अगर होता है तो वो वहां पर जो कैंसरस जो सेल्स होती हैं वो गलती से एडीएच का ज्यादा मात्रा सिक्रीट करने लगती। इतना ही नहीं, कई बार ऐसा होता है कि ब्लैडर, आप देखेंगे ब्लैडर और ब्लैडर फिर यूरेथ्रल और यहाँ पर जो प्रोस्टेट का जो हिस्सा है, यहाँ के कैंसर में भी आप देखेंगे यूरिनरी ब्लैडर में अगर कोई ट्यूमर है या फिर प्रोस्टेट का ट्यूमर है तो वो भी आ, कई बार गलती से एडीएच को रिलीज करने लगती हैं यहाँ की सेल्स। यानी आप एक सीधे तौर पर कह सकते हैं कि यहाँ की जो सेल्स हैं वो अपने नॉर्मल फंक्शन करने को भूल जाती हैं और वो नया काम करना शुरू कर देती जो इनका कभी काम था ही नहीं। तो ऐसे मामलों में कई कैंसर या कई ट्यूमर इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं एडीएच की ज्यादा मात्रा को रिलीज कराने के लिए। कई ड्रग्स भी हैं जो इसके साथ लिंक्ड हैं, जिसके बहुत सारे नाम आपको समझना है। इसमें आप देखेंगे ऑक्सीटोसिन की हायर अमाउंट एडीएच के जैसा काम करती है, हम लोगों ने पिछले लेक्चर्स में डिस्कस किया है। तो ड्रग्स में क्या आएगा, एडीएच का अगर ज़्यादा फंक्शन, ऑक्सीटोसिन की अगर सिक्रीशन ज़्यादा हो जाए तो एडीएच के जैसा काम वो करने लगती हैं। इसके अलावा साइक्लोफॉस्फामाइड ड्रग जो है, इसके साथ ही साथ आप देखेंगे ड्रग्स में और भी नाम आते हैं, विनक्रिस्टिन का नाम आता है, साइक्लोफॉस्फामाइड का नाम आता है, कार्बामेजापीन का नाम आता है, वो सारे के सारे एंटी डायरेटिक एक्शन रखते हैं। तो ड्रग्स के बारे में आपको पता होना चाहिए। एडीएच क्या है, एक स्ट्रेस हार्मोन है। आपको पता है कि एंटी डायरेटिक हार्मोन या फिर ये जो वैसोप्रेसिन कहते हैं, आपको नॉर्मल इसके फंक्शन के बारे में तो जानकारी होगी ही कि ये स्ट्रेस हार्मोन है। जब ब्लड की ऑस्मोलैरिटी राइज कर जाती है तब इसका सिक्रेशन होता है, ये इसका सिक्रेशन तब कराया जाता है। लेकिन अगर ये लगातार वैसोप्रेसिन या एंटीडायरेटिक हार्मोन का लेवल अगर बढ़ा रहे तो आप समझ सकते हैं कि ज़रूरत नहीं है, फिर भी वाटर का रीअब्जॉर्प्शन होता रहेगा। वाटर का रीअब्जॉर्प्शन अगर होता रहेगा तो क्या-क्या हो सकता है, बॉडी के कौन-कौन से ऑर्गन प्रभावित हो सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर कई सारी चीज़ें जो लिंक्ड हैं उसको अभी हम वन बाई वन करके देखेंगे। लेकिन आप देखें यहाँ पर एक बार ध्यान दें कि एंटीडायरेटिक हार्मोन लगातार सिक्रीट हो रहा है, वाटर का रीअब्जॉर्प्शन लगातार अगर हो रहा है तो ब्लड का फ्लूइड का जो वॉल्यूम है वो बढ़ जाएगा। इसकी वजह से इंट्राक्रेनियल टेंशन राइज कर सकता है, यानी ब्रेन को एडवर्सली ये अफेक्ट कर सकता है, क्योंकि ब्लड का वॉल्यूम बढ़ गया तो वो इंट्राक्रेनियल टेंशन भी राइज कर सकता है। यहाँ पर ये एक पॉइंट है। लंग्स में कौन-कौन से ट्यूमर जो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है वो टर्म भी आपको मैंने आपको बताया, उसको एक बार फिर से रिकॉल कर लीजिए। स्मॉल सेल कैंसर या कार्सिनोमा ऑफ लंग जो है वो इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। कुछ ब्रेन के भी ट्यूमर हो सकते हैं, लेकिन मैंने आपको बताया कि कुछ दूसरे हिस्से में होने वाले ट्यूमर, जिसमें मैंने बताया जीआई ट्रैक में कोई ट्यूमर हो जाए, यूरिनरी ट्रैक में कोई ट्यूमर हो जाए, वो भी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ड्रग के लिए जब मैंने आपको बताया तो ऑक्सीटोसिन का हायर सिक्रेशन भी एडीएच के जैसा काम करने लगता है, ये मैंने आपको बताया। साइक्लोफॉस्फामाइड का मैंने आपको नाम बताया, मैंने आपको बताया विनक्रिस्टिन का नाम, मैंने आपको बताया कार्बामेजापिन के बारे में। ये सारी चीज़ें आप मैथ्यू की बुक में आप पाएंगे, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी एडिशनल सोर्स से मैंने नहीं लिया है। अब यहाँ पर आप समझ लें एडीएच या फिर वैसोप्रेसिन का दूसरा जो क्लियर नाम और भी आता है वो है आर्जिनिन वैसोप्रेसिन। इसका लेवल बढ़ा तो आप लिंक कर रहे हैं कि वाटर का रीअब्जॉर्प्शन बढ़ेगा। तो वाटर का अगर रीअब्जॉर्प्शन बढ़ेगा तो आप समझ सकते हैं कि वॉल्यूम का ओवरलोड होगा। आप समझ सकते हैं यहां पर क्या होगा, वाटर का रीअब्जॉर्प्शन होने की वजह से ब्लड का वॉल्यूम बढ़ेगा और ब्लड का वॉल्यूम बढ़ने की वजह से यहां पर सीधे तौर पर क्या लिंक कर सकते हैं आप, यहां पर ब्लड का वॉल्यूम राइज कर जाएगा। ब्लड का वॉल्यूम राइज करते ही कार्डियक फंक्शंस पर इसका फर्क पड़ेगा, कार्डियक फंक्शंस पर इसका फर्क पड़ेगा। हार्ट को बहुत ज़्यादा एक्ट, अपनी एक्टिविटीज़ बढ़ानी पड़ेगी, तो इसलिए हार्ट से यहाँ पर रिलेटेड एक हार्मोन एट्रियल नेट्रीयूरेटिक जो प्रोटीन है वो यहाँ पर रिलीज किया जाएगा। A N P, atrial natriuretic जो पेप्टाइड्स हैं उसका रिलीज कराना यहाँ पर बढ़ा दिया जाएगा। चूंकि ये कार्डियक फंक्शंस पे इसका फर्क पड़ेगा तो इसलिए एएनपी का सिक्रेशन बढ़ा दिया जाएगा। इसकी वजह से एएनपी के रिलीज होते ही क्या होगा, कार्डियक फंक्शन पर जब ओवरलोड बढ़ा तो एएनपी का सिक्रेशन बढ़ा, एएनपी का सिक्रेशन बढ़ते ही क्या होगा, एएनपी चाहेगा, एएनपी जो है ये वाटर और सोडियम का लॉस कराने की कोशिश करेगा। तो यहां पर जो सोडियम का लॉस हो रहा है, वाटर का तो ये लॉस कराने की कोशिश करेगा, लेकिन फिर भी लगातार एवीपी यानी अर्जिनिन वैसोप्रेसिन या एडीएच रिलीज हो रहा है, इसलिए ये वाटर का रीएब्जॉर्प्शन तो कराता रहेगा, लेकिन सोडियम का लॉस हो, आ, मतलब वाटर का रीअब्जॉर्प्शन हो जाएगा, इसलिए वाटर के लॉस का इफेक्ट एएनपी नहीं शो कर पाएगा, लेकिन सोडियम का लॉस का इफेक्ट नजर आएगा। हालांकि एएनपी इन दोनों का लॉस कराना चाहता है, लेकिन वापस वाटर तो इसकी वजह से रीअब्जॉर्ब हो जाएगा, लेकिन सोडियम का लॉस होता रहेगा। तो आप यहां पर देखेंगे हाइपोनेट्रीमिया हो जाता है। ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहां आपको समझना होगा कि यहां पर हाइपोनेट्रीमिया हो जाता है, यहां पर यूवॉलेमिक हाइपोनेट्रीमिया यहाँ देखने को मिलता है। वॉल्यूम बढ़ गया है और हाइपोनेट्रीमिया हो गया है, यानी सोडियम का कंसंट्रेशन यहाँ पर कम हो गया है। ये पॉइंट यहाँ पर देखने को मिलता है। नॉर्मली सोडियम का कंसंट्रेशन कितना होना चाहिए? 135 टू 145 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर होना चाहिए, लेकिन सोडियम का ये कंसंट्रेशन घट जाता है, इसलिए कई फिजियोलॉजिकल फंक्शंस पर इसका असर पड़ेगा। यहां पर आप देखेंगे कि सीएनएस पर इसका सीधा इफेक्ट पड़ेगा। अगर ये, ये 120 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से अगर कम हो जाए तो सीएनएस पर इसका सीधा इफेक्ट मिलेगा। सीएनएस पर इसका इफेक्ट कुछ इस तरीके से नजर आता है कि यहां पर सीजर या कोमा होने लगता है। तो सोडियम का कंसंट्रेशन घट करके अगर 120 से कम हो जाए तो यहां सीजर या कोमा सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर इसके साइड इफेक्ट की वजह से होगा। यहां पर आप देखेंगे ब्लड का, अ, लेवल चूंकि वॉल्यूम बढ़ गया है इसलिए कंजस्टिव हार्ट फेल्योर भी हो सकता है। इसलिए मैंने आपसे कहा यह सिंड्रोम है इनअप्रोप्रिएट। अब आपको समझ में आया होगा कि यहां पर सोडियम का कंसंट्रेशन घटने से ब्रेन पर इफेक्ट पड़ेगा, ब्लड का वॉल्यूम बढ़ने से हार्ट पर इसका फर्क पड़ेगा। तो इस तरीके से बॉडी के डिफरेंट पार्ट्स पर इसका इफेक्ट देखने को मिलता है। यहां पर यूवॉलेमिक हाइपोनेट्रीमिया है और वहीं आप देखेंगे कि यूरिन में सोडियम का एक्सक्रीशन बढ़ जाएगा, सोडियम का कंसंट्रेशन यूरिन में बढ़ जाएगा। यूरिक एसिड का जो, अ, कंसंट्रेशन होगा उसके बारे में हम क्या कह सकते हैं, तो यहां पर आपको समझ में आना चाहिए कि यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन यूरिन में कम हो जाता है क्योंकि एएनपी, जो एएनपी है एट्रियल नेट्रीयूरेटिक पेप्टाइड जो है, इसका यूरिकोज यूरिक इफेक्ट होता है, इसलिए वो यूरिक एसिड के सिक्रेशन को घटा देता है। तो यहां पर यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन लो हो जाएगा। ये एक एसोसिएटेड पॉइंट है जिसको हमें समझना चाहिए। तो सोडियम का कंसंट्रेशन कम, सोडियम का कंसंट्रेशन प्लाज्मा में कम लेकिन यूरिन में ज्यादा, यूरिन में यूरिक एसिड का कंसंट्रेशन भी कम हो जाएगा। यहां पर आप देखेंगे कि यहां सीरम एडीएच का लेवल चेक करना यहां पर बहुत ज्यादा यूजफुल नहीं, नहीं हो पाता है, क्योंकि यहाँ पर सीरम एडीएच लेवल से हम बहुत ज़्यादा फर्क नहीं डाल पाते। हम इसके अंडरलाइंग कॉज पर हम जो इफेक्ट्स हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर ट्रीट करने की कोशिश करते हैं। तो इसके ट्रीटमेंट प्लान में हमारी जो कोशिश होती है वो एडीएच के साइड इफेक्ट को हम ठीक करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर हमने आपको बताया ना कि सोडियम का लेवल ब्लड में कम हो गया लेकिन यूरिन में हाई हो गया और यूरिक एसिड का लेवल लो हो गया। ये पॉइंट तो हमें समझ में आता है। तो हम करेंगे क्या, यहां पर सोडियम का जो नॉर्मल लेवल है उसको मेंटेन कराने की कोशिश करेंगे, जो नॉर्मली 135 टू 145 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर होता है। तो इस लेवल को हम एक, अ, पाने की, अचीव करने की यहां पर कोशिश करेंगे। तो इसके लिए किया क्या जाना चाहिए, इसके लिए हम स्लो थ्री परसेंट यहाँ पर आपको मैं बता दूं, यहाँ पर थ्री परसेंट सैलाइन इन्फ्यूजन देते हैं यहाँ पर, और यहाँ पर स्लोली दिया जाता है। तो यहाँ पर हम हाइपरटोनिक सैलाइन सोल्यूशन जो कि थ्री परसेंट होता है उसको हम देते हैं, और ये देना उस समय बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है जब सीरम सोडियम का कंसंट्रेशन 120 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर से कम हो जाता है, तो उस समय इसे देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, स्लोली देते हैं, क्योंकि अगर हम फास्ट देंगे, अगर हम फास्ट देते हैं तो इस फास्ट इन्फ्यूजन की वजह से सेंट्रल पोंटाइन माइलिनोलाइसिस हो सकता है। तो इसलिए हमें सीरम सोडियम की कंसंट्रेशन कम होने पर हमें स्लोली आईवी फ्लूइड हमें चढ़ाना पड़ता है थ्री परसेंट सैलाइन सोल्यूशन का। यहाँ पर यह हाइपरटोनिक होता है सैलाइन सोल्यूशन, लेकिन इसे धीरे धीरे देना चाहिए। थ्री परसेंट जो सोल्यूशन है इसे धीरे धीरे देना चाहिए, क्योंकि अगर आप इसे फास्ट देंगे तो ये ऑस्मोटिक डैमेज करा सकता है, ये ऑस्मोटिक डैमेज करा सकता है, ये सेंट्रल पोंटाइन माइलिनो माइलिनोलाइसिस करा सकता है। तो यहां पर सेंट्रल पोंटाइन माइलिनोलाइसिस करा सकता है। तो यहां पर सेंट्रल पोंटाइन माइलिनोलाइसिस हो जाने से होगा क्या, इरिवर्सिबल क्वाड्रिप्लेजिया हो सकता है। तो यहां पर पेशेंट में डेवलप हो सकता है इरिवर्सिबल क्वाड्रिप्लेजिया। ये प्रॉब्लम पेशेंट में डेवलप हो सकती है। इससे बचने के लिए धीरे धीरे सैलाइन इन्फ्यूजन देना चाहिए ताकि सोडियम का जो लेवल है उसको हम मेंटेन कर सकें। इसके अलावा कुछ और ड्रग्स भी हैं जो यहाँ पर मदद करती हैं। इसमें ड्रग के रूप में नाम आता है टॉलवाप्टम। टॉलवैप्टम ये डी, ये जो we two receptor का एंटागोनिस्ट है, यानी ये we two receptor की एक्टिविटी को खराब कर देता है ताकि एडीएच आकर के काम करने ही ना पाए। इसके बारे में हम लोगों ने इससे पहले के लेक्चर्स में डिस्कस किया है। We two receptor antagonist है तो we two receptor पर आकर के एडीएच काम नहीं कर पाएगा। इसके बारे में हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। तो अगर we two receptor पर एडीएच काम नहीं कर पाएगा तो वाटर का रीएब्जॉर्प्शन नहीं होगा, इसलिए टॉलवैप्टम काम करता है। इसके अलावा हम डेमेक्लोसाइक्लिन जो ड्रग है इसको भी हम दे सकते हैं। डेमेक्लोसाइक्लिन क्या करेगा, ये एडीएच का सीधे एंटागोनिस्टिक एक्शन रखता है, तो इसको भी दिया जा सकता है। ये वैसा आ, तो ये जो है हम डेमेक्लोसाइक्लिन जो एडीएच एंटागोनिस्ट ड्रग होता है इसको भी दिया जा सकता है। तो ये सारे ट्रीटमेंट के प्लान हो सकते हैं जिसके द्वारा हम ठीक कर सकते हैं, वरना अगर इसे ठीक न किया जाए तो बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम हैं जो SIADH की वजह से हो सकती है।